एपल कंपनी की वर्थ आज 2 ट्रिलियन डॉलर से भी जादा है और ये दुनिया की सबसे मुल्यवान कंपनियों में से एक है पर सवाल ये उड़ता है कि एपल कंपनी आखिरकार यहां तक पहुंची कैसे चलिए आज मैं आपको बताता हूँ जब स्टीव जॉब्स ने आपल कंपनी की शुरुबात की थी तो वे सिर्फ ऐसा प्रड़क्ट बनाना चाते थे जैसा वो सोचते थे वो एक फिचरिस्टिक थिंकर थे वो कस्टमर के बारे में नहीं सोचते थे कि कस्टमर उनका प्रड़क्ट खरीदेगा या नहीं खरीदेगा वो सिर्फ भविश्य को ध्यान में रखकर प्रड़क्ट बनाते थे और यही सोच कंपनी में आज भी है एपल कभी नहीं सोचता कि उनका प्रड़क्ट कस्टमर खरीद पाएगा या नहीं खरीद पाएगा वो कभी प्रड़क्ट नहीं बेशते हैं वो बेशते हैं अमीरी, दिखावा, डिजाइन, सिक्क्योरिटी, बहतरीन फीचर्स इसी वज़ए से एपल आज यहां तक पहुचा है गाइस आपका एपल के प्रड़क्ट के बारे में क्या खयाल है कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए शेयर, सब्सक्राइब और लाइक विडियो में